नमस्कार, जय श्री कृष्णा। मैं राकेश SHIVANI ASTRO channel में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। और जैसा कि आप लोगों को मालूम है कि लास्ट कुछ समय से मैंने एक नई सीरीज स्टार्ट की है जिसका नाम है ज्योतिष ज्ञान, और उसमें मैं astrology स्टार्टिंग से पढ़ा रहा हूं आपको, और स्टार्टिंग से लेके जहां तक एडवांस astrology आती है वहां तक वो आपको मैं पढ़ाऊंगा, ताकि एक बार अगर आप उन सारी क्लासेस को अटेंड कर लेंगे तो एक अच्छे ज्योतिष बन सकेंगे, ऐसा मानना है। अब इसमें मैंने पीछे आपको बताया था भावों के बारे में कि कुंडली के अंदर बारह भाव होते हैं, कौन कौन सा भाव क्या है, वो चीज मैंने बताई थी। अब उन भावों से हम लोग क्या क्या देखते हैं, जैसे कुंडली के अंदर मैंने आप लोगों को बताया था कि बारह भाव होते हैं, कुंडली के कारक बताए थे आपको कि पहले भाव का कारक सूर्य, दूसरे भाव का कारक गुरु, तीसरे भाव का कारक मंगल, चौथे भाव का कारक चंद्रमा, पांचवें भाव का कारक मैंने आपको बताया था गुरु, छठे भाव का कारक बताया था मंगल और शनि, सातवें भाव का कारक बताया था शुक्र, आठवें का बताया था शनि, नौवें का बताया था गुरु, दसवें का बताया था बुध शनि, और ग्यारहवें का बताया था गुरु, और बारहवें का बताया था आपको शनि। तो इस तरीके से मैंने आपको चर कारक बताए और साथ में स्थिर कारक भी बताए कि जैसे पिता का सूर्य है, चंद्रमा का माता है, ये स्थिर कारक भी मैंने, चर कारक भी मैंने आपको बताए थे। आज हम शुरू करेंगे कि डिफरेंट डिफरेंट भावों से हम लोग डिफरेंट चीजें क्या देखते हैं। कुंडली में ऐसी कोई भी चीज नहीं है, मैं इसको शेयर भी कर लेता हूं। मैं आपसे बताना चाहूंगा कि इन बारह भावों में ऐसी कोई चीज नहीं है जिसका आंसर आपको ना मिले। मतलब कहीं भी कोई भी आंसर आपको चाहिए हो किसी भी चीज का, वो आपको कुंडली के इन बारह भावों में हंड्रेड परसेंट मिलेगा। मतलब कोई दूसरा रास्ता है ही नहीं, कोई आप सोच ही नहीं सकते कि इन बारह भावों के अलावा कोई और चीज आपके पास हो सकती है। तो बारह भाव में से पहले भाव से हम लोग क्या देखते हैं वो मैं स्टार्ट कर लेता हूँ, बहुत इंपॉर्टेंट है। पहला भाव जिसको कि हम तनु भाव बोलते हैं, पीछे मैंने बताया था कि इसको तनु भाव बोलते हैं। तो पहले भाव से हम लोग क्या क्या देखते हैं। पहला भाव, पहले भाव का उसको लगन भाव भी बोलते हैं। पहले भाव को हम लोग लगन भाव भी बोलते हैं। उससे देखते हैं हम बुद्धि इंसान की, कि कैसी बुद्धि होगी, उसकी बुद्धि देखते हैं इंसान की पहले भाव से। उसका स्वभाव देखते हैं, कैसा स्वभाव होगा उसका, कड़वा स्वभाव होगा, मीठा स्वभाव होगा, अच्छा स्वभाव होगा, बुरा स्वभाव होगा, कैसा स्वभाव होगा। उसकी देह कैसी होगी, ताकतवर होगा, कमजोर होगा, कैसा होगा, वो भी हम लोग पहले भाव से ही देखते हैं। उसके गुण अवगुण, क्वालिटीज और डिसक्वालिटीज भी हम लोग पहले ही भाव से देखते हैं, कैसी होंगी क्वालिटीज उसमें, डिसक्वालिटी कैसी होंगी, वो भी हम पहले भाव से देखते हैं। पहले भाव से हम उसका शारीरिक गठन भी देखते हैं कि वो टोटल कैसा होगा, मतलब स्टाउट बॉडी का होगा या कमजोर बॉडी का होगा, वो चीज भी हम लोग पहले भाव से ही देखते हैं। रूप, कि कैसा रूप होगा उसका, सुंदर होगा या थोड़ा कम सुंदर होगा, ये सब चीजें भी हम लोग पहले भाव से ही देखते हैं। ऑल्दो इन चीजों का इतना ज्यादा आज के जमाने में, क्योंकि देश काल परिस्थिति को देखते हुए इन चीजों का इतना फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि हर क्षेत्र के हिसाब से और हर जगह के हिसाब से अपना एक रेफरेंस होता है ब्यूटी का, तो उसको आप पूरी यूनिफॉर्मली पूरे यूनिवर्स में या पूरे वर्ल्ड में नहीं लगा सकते। तो आपको देखना पड़ेगा कि किस क्षेत्र की बात हो रही है और उसके हिसाब से then you have to decide कि भाई आ, कैसा रूप है, कैसी मतलब ब्यूटीफुल है, हैंडसम है या कैसे है, उसके हिसाब से आपको डिसाइड करना है। हेल्थ भी हम इसी भाव से देखते हैं कि आदमी की हेल्थ कैसी रहेगी, वो भी इस भाव से देखते हैं। एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज है जो शायद यहाँ पे मैं लिखना भूल गया हूँ, नेम और फेम इंसान का, आदमी का नाम होगा या फेम, फेम कैसा होगा, वो भी पहले भाव से ही देखा जाता है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट भाव है, पहला भाव। अब हम चलेंगे दूसरे भाव की ओर। दूसरे भाव से आदमी का कुटुंब देखा जाता है, परिवार, कि कैसा परिवार है उसका। दूसरे भाव से उसकी संपत्ति देखी जाती है। संपत्ति भी जमा संपत्ति की, उस पर कितनी जमा संपत्ति है, कितने फाइनेंशियल असेट्स हैं, जो चाहे वो ज्वेलरी के रूप में हो, चाहे वो लिक्विड कैश के रूप में हो, चाहे वो फिक्स्ड डिपॉजिट्स के रूप में हो, लेकिन कितने उसके पास एसेट्स हैं, वो चीज देखने वाली होती है। वाणी भी दूसरे भाव से ही देखी जाती है। अगर दूसरा भाव अच्छा हो, दूसरे भाव पे अच्छे ग्रहों का प्रभाव हो, तो इंसान की वाणी बहुत सुंदर होती है और वो वाणी के सारे ही जीविका कमा सकता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज होती है इसके अंदर। तीसरा, दूसरा भाव नेत्र का भी होता है, दाहिने नेत्र का। दाहिना नेत्र भी तीसरे भाव से, दूसरे भाव से देखते हैं। चेहरा भी दूसरे भाव से देखते हैं। पहले भाव से तो मस्तक देखते हैं, दूसरे भाव से चेहरा देखते हैं। बैंक में जमा राशि, जैसा कि मैंने बताया आपको, जितने भी आपके फिक्स डिपॉजिट्स हैं या बैंक में फाइनेंशियल इन्वेस्टमेंट्स आपके हैं, वो सारे के सारे दूसरे भाव से ही देखे जाते हैं। गायन क्षमता, अब चूंकि वाणी इसी हाउस से देखते हैं, वाणी को इसी हाउस से देखा जाता है, तो गायन क्षमता भी वाणी के ऊपर बहुत डिपेंड करती है। अगर आपकी वाणी अच्छी है तो आपकी गायन क्षमता भी अच्छी होगी। तो वो चीज भी हम सेकंड भाव से देखते हैं। भोजन की पसंद, भोजन कैसा पसंद है आपको, भोजन आपको कसैला पसंद है, थोड़ा कड़वा पसंद है, थोड़ा तीखा पसंद है, कैसा भोजन आपको पसंद है, वो भी हम दूसरे भाव से ही तो देखते हैं। तो दूसरा भाव बहुत इंपॉर्टेंट भाव है, क्योंकि वो धन का भाव होता है, इसलिए इसको बहुत इंपॉर्टेंस दी जाती है। परिवार का भाव होता है, कुटुंब का भाव होता है। अगर दूसरा भाव पीड़ित हो, दूसरे भाव पे बुरे ग्रहों का प्रभाव हो, दूसरा भाव पे बुरे ग्रहों की दृष्टि हो, तो ऐसे में पारिवारिक कलह रहती है, धन की कमी होती है, नेत्र में कोई समस्या हो सकती है, वाणी में कोई समस्या हो सकती है। तो ये सब चीजें आपको ध्यान रखने वाली हैं। जब ही ध्यान रख पाएंगे आप इनको, जब आपको मालूम होगा कि पहला और दूसरा भाव क्या-क्या देखे जाते हैं।
इन भावों से यही चीज नहीं है, मैं जो आपको बताना चाहता हूँ कि जितना इनमें वर्णन किया है इतना ही आप ना समझें, ये तो बहुत ही इलस्ट्रेटिव दिया हुआ है आपको जो बताया हुआ है। इसके अलावा मतलब सैकड़ों चीज देखी जाती हैं, क्योंकि भावों के रिलेशन भी होते हैं। पहला भाव कौन सा होता है, सातवें का सातवां भाव पहला भाव होता है। तो सातवां भाव से अगर हम ये देखते हैं तो पहले भाव से हम क्या देखते हैं, वो भी बहुत सारी चीजें घूम फिर के आती हैं जो भावों के रिलेशन से मालूम चलती हैं, जो मैं आपको आगे बताऊंगा भावों का रिलेशन से। लेकिन अभी फिलहाल इतना समझिए मोटा मोटा कि दूसरे भाव से ये देखते हैं, प्रथम भाव से क्या देखते हैं। और इसके लिए बेस्ट है कि आप एक उत्तर कालामृत की किताब खरीद लें, अगर आप अभी थोड़ा पढ़ रहे हैं और सीख रहे हैं। उसके अंदर भावों का वर्णन बड़ा अच्छा किया गया है, भावों के कारक का वर्णन, ग्रहों के कारक का वर्णन और भावों का वर्णन बड़ा अच्छा किया गया है, तो वो भी आप देख सकते हैं। आशा करता हूँ आपको समझ में आया होगा। समझ में आया हो तो काइंडली लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। और इसके अलावा हम लोग एडवांस astrology क्लास स्टार्ट करने जा रहे हैं, जो लोग भी इंटरेस्टेड हों वो संपर्क कर सकते हैं दिए गए नंबर पे। और कुंडली प्रैक्टिस की क्लास भी हम लोग करते हैं, जो इंटरेस्टेड हों वो भी संपर्क कर सकते हैं दिए गए नंबर पे। नमस्कार, जय श्री कृष्णा।